हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। xrp एक ऐसा कॉइन जिसके बारे में हम सभी लोग जानना चाहते हैं और कहीं ना कहीं जब xrp की बात आती है तो हम सभी लोग एक्साइटेड हो जाते हैं कि कुछ ना कुछ बेटर चीज़ें यहाँ पे हो। लेकिन अभी हम सभी को पता है कि xrp के ऊपर चल रहा है SEC की तरफ से केस, जिसके अंदर कहीं ना कहीं xrp फंसा हुआ है और उसके बाद से हम xrp के अंदर बहुत ज़्यादा ही डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। तो आज भी दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है xrp की तरफ से SEC के केस की अपडेट है, जिसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे, जानेंगे कि क्या xrp इस केस को यहाँ पे जीत चुका है और आने वाले टाइम के अंदर xrp में क्या मोमेंटम्स हो सकते हैं। तो चार्ट को भी पूरी तरीके से देखेंगे जिससे आपको क्लियर आइडिया लग सके कि आपको यहाँ पे क्या करना है और xrp coin अगर आपके पास है या फिर आप लेने का सोच रहे हैं तो आप आगे किस तरीके से यहाँ पे जा सकते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं इस केस के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पर 11 मार्च की ये रिपोर्ट है जो कि द डेली होडल ने यहाँ पे छापी हुई है, जिसमें बताया कि जो प्राइस xrp का वो थोड़ा एक्सप्लोड कराए, हालांकि कोई इतना खास एक्सप्लोड नहीं हुआ, सिर्फ 10-15% का जंप आया है, जिसमें कि जो जज है उन्होंने बेसिकली रूलिंग यहाँ पे इशू करी है अगेंस्ट SEC। बेसिकली अगर आप में से जिसको नहीं पता उनको बता दूं कि SEC ने xrp के ऊपर ये केस किया था कि 2013 में जो रिपल बेचे गए थे 1.3 बिलियन डॉलर्स के, वो बेसिकली सिक्योरिटी के अंदर कंसिडर यहाँ पे करे जाते हैं। और इनका जो अभी पुराना केस है वो इसी बात पे चल रहा है कि जो रिपल है वो कह रहा है कि हम कोई भी सिक्योरिटी नहीं थे और ना ही हमें SEC ने ऐसा कुछ नोटिस भेजा था या एक कोई भी फेयर नोटिस कि आप ये सारी नहीं बेच सकते वरना आप एक सिक्योरिटी की कैटेगरी के अंदर यहाँ पे आ जाएंगे। और इसी के ऊपर सारी की सारी यहाँ पे जनरल डिस्कशन चल रही थी, जिसके अंदर कल अगर बात करें जो फेडरल जज हैं बेसिकली उन्होंने ये कहा कि आपका पास कोई भी ऐसे आर्ग्यूमेंट्स नहीं है कि यहाँ पर आप रिपल को बोल सकें कि उन्होंने कोई भी सिक्योरिटी यहाँ पे भेजी है, और यहाँ पर इस आर्ग्यूमेंट के थ्रू रिपल की फेवर में थोड़ा सा सपोर्ट करने की कोशिश यहाँ पे करी गई है। लेकिन इतने से चीज़ से हम ये नहीं कह सकते कि ये xrp के लिए एक विन विन सिचुएशन हो गई या फिर ये है, क्योंकि यहाँ पे बस SEC अपनी तरफ से वो नोटिस अभी तक नहीं दे पाया है जो कि बेसिकली रिपल को उन्होंने भेजे थे। अगर भेजे होंगे तो उन्होंने डेफिनेटली कोर्ट में डालना चाहिए, और इतने टाइम से केस चल रहा है तो मुझे नहीं लगता कि SEC ने ऐसा कुछ भी भेजा होगा और अब कहीं ना कहीं SEC यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। और यही जितने भी वैलिड्स हम कह सकते हैं आर्ग्यूमेंट है वो कहीं ना कहीं रिपल के सपोर्ट में हमें देखने को मिल जाते हैं। तो हाँ, इससे जो केस है वो रिपल का डेफिनेटली यहाँ पे इंप्रूव होगा, और अगर SEC यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं दे पाता है तो रिपल के ऊपर जो ये सिक्योरिटी का एक धब्बा है ये डेफिनेटली यहाँ पे हट जाएगा। अब इसी के हिसाब से अगर बात करें तो लास्ट वीडियो जो मैंने यहाँ पे शूट करी थी लगभग एक दिन पहले, जिसमें मैंने आपको बताया था, उसमें भी मैंने xrp को कवर किया था। तो अगर आप वीडियोस नहीं देखते हो तो डेफिनेटली जाके चेक करो, ढेर सारी वीडियोस आपको ढेर सारा कंटेंट मिल जाएगा। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं xrp के बारे में तो ये xrp का चार्ट है जिसको कि आप क्लियरली यहाँ पे देख पाएंगे। और लास्ट वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी अपडेट करके ये बताया था कि सबसे पहला जो सपोर्ट है वो 0.68 के आसपास है, जहाँ पे अगर xrp टिकता है तो आपको एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा, जिसमें xrp के पास जो लेवल्स थे वो था 0.88 और दूसरा जो ऊपर हमारी ट्रेंड लाइन आ रही है 0.9 ये दो लेवल्स हमें देखने को मिले हैं। हालांकि 10 तारीख को मैंने वीडियो बनाई थी, आप देखेंगे तो अभी कल के दिन में लगभग 17% के आसपास xrp ने थोड़ा जंप ऑफ लिया है, लेकिन वापस से करेक्शन का फॉर्मेशन चालू हुआ है। इसका मेजर रीज़न है इसका स्ट्रक्चर, जो कहीं ना कहीं आपको एक डिसेंडिंग ट्रायंगल के फॉर्म में देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर अगर आप नीचे से इस लाइन को जोड़ें तो आप इसको सिमेट्रिकल ट्रायंगल भी कह सकते हैं। तो ये दो तीन फॉर्मेशन है जो कि आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन हाँ मार्केट स्टिल बेयरिश xrp का। तो यहाँ पर यह कह पाना कि यहाँ से xrp अभी एकदम से अप ट्रेंड पकड़ लेगा, ये थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि कहीं ना कहीं सारा मार्केट कोरिलेटेड रहता है बिटकॉइन के और उसके स्ट्रक्चर के साथ। तो यहाँ पर हमें बस इतना देखना है कि अगर xrp किसी भी केस में 0.68 जो कि इसका एक इंपॉर्टेंट लेवल है, जो कि पिछले लेवल से इसको होल्ड करता आ रहा है, ये लेवल अगर होल्ड होता है तो कहीं ना कहीं आपको एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। लेकिन अप ट्रेंड में भी इंपॉर्टेंट है कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे और ऊपर अपनी सस्टेनेबिलिटी को वहाँ पे चेक करें, क्योंकि अगर ये सपोर्ट किसी भी कंडीशन में टूटेगा तो सेकंड सपोर्ट फिर आपको 0.51 के आसपास मिलेगा, जो कि इसके लोअर रेंजेस है, और जहाँ पर xrp ऑलरेडी दो बार ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टेस्ट कर चुका है। तो अगर ये तीसरी बार भी टेस्ट कर लेता है तो हमें एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का कंफर्मेशन मिलेगा, जिसके बाद प्राइसेस नीचे की तरफ ड्रॉप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आप कुछ भी ट्रेड कर रहे हैं तो आपको हमेशा ये पता होना चाहिए कि कौन से लेवल से हमें लॉन्ग की तरफ जाना है, कौन से लेवल की तरफ से हमें शॉर्ट की तरफ जाना है। और अभी के लिए xrp का जो 0.68 का लेवल है ये बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, जहाँ पर xrp को एक अच्छा बेस देखने को मिल जाता है। और अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो तो ज्वाइन कर लो, मैंने ऑलरेडी अपडेट टेलीग्राम पे यहाँ पे डाल दी थी कि क्या क्या चीज़ यहाँ पे ऑलरेडी चल रही है, जिससे कि आपको भी एक आइडिया लग जाए कि क्या चीज़ें आपको मिल जाती हैं, क्योंकि वीडियोस बनाने में टाइम लगता है, लेकिन टेलीग्राम पे अपडेट आपको सबसे पहले यहाँ पे मिल जाती है। यहीं पे हम लोग बात कर लेते हैं xrp के बीटीसी चार्ट के बारे में भी, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर हम इस चार्ट को देख रहे हैं तो बीटीसी का चार्ट भी इंपॉर्टेंट है। लास्ट जो हम लोगों की लाइव स्ट्रीम हुई थी, आई थिंक थोड़ा टाइम हो गया उस लाइव स्ट्रीम को भी, तो उस लाइव स्ट्रीम में मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ था कि यहाँ पे जो xrp BTC pair है बेसिकली उसका ये वाला जो सपोर्टिव लेवल है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको कि xrp अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया। और अगर आप कल के बारे में बात करें तो डेफिनेटली मार्केट ने थोड़ा सा पुश करा था इसको 11%, और इवन तो थोड़ा मार्केट और ऊपर गया था 17%, बट स्टिल हमें इसी लेवल के आसपास रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, जो कि 2093 सतोशी के आसपास हमें देखने को मिल जाता है। हालांकि xrp में एक बुलिश साइन हमें ये भी देखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को आने वाले फ्यूचर के अंदर ब्रेक करता है तो xrp के लिए ये बेटर डील होगी, जहाँ पे xrp 11,000 से लेकर आप कह सकते हैं 22,000 सतोशी तक यहाँ पे जा सकता है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए कि अभी भी मार्केट का जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है वो 2000 सतोशी के आसपास है, और अगर xrp इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है तो यहाँ से आपको पता है कि xrp फिर कहीं ना कहीं करेक्शन नीचे 800 से 1000 के बीच में आप ले सकता है, फिर भले अपनी रैली को स्टार्ट करें तो वो बात हमें अलग देखने को मिल सकती है। लेकिन ये लेवल इंपॉर्टेंट है, इसको ब्रेक करना, इसके ऊपर सस्टेन करना और इसके साथ इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक करना ये भी इसेंशियल हो जाता है, क्योंकि लास्ट टाइम भी मार्केट ने इसी लेवल के ऊपर बहुत ज़्यादा अपने कह सकते हैं कि लेवल्स को क्रिएट करा हुआ है। तो हम इस लेवल को थोड़ा सा भी फोकस में लेके चलेंगे तो चाहे वो डॉलर प्राइसेस हो चाहे बिटकॉइन प्राइसेस हो, आपको दोनों ही तरफ यहाँ पे ध्यान देके चलना चाहिए, जिससे कि आप एक बेटर डिसीजन यहाँ पे ले पाएँ। और अगर कोई भी पंप स्टार्ट होता है तो xrp को हम थोड़ा लॉन्ग टर्म लेके चल सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, अगर इस केस का डिसीजन जल्दी आ जाए वो भी xrp के फेवर में, तो xrp कहीं ना कहीं फ्री होगा और एक तरीके से आगे यहाँ पे ब्रॉड तरीके से जा सकता है। हालांकि इस केस को करने का रीज़न ये भी हो सकता है कि xrp स्विफ्ट नेटवर्क के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेड है, क्योंकि कहीं ना कहीं xrp बहुत ज़्यादा फास्ट और रिलायबल है एज़ कंपेयर अगर हम बात करते हैं स्विफ्ट नेटवर्क से। बट देखते हैं कि आगे चल के चीज़ें क्या होती हैं। और अगर आप xrp के अंदर हो तो एक छोटे पोर्शन में रह सकते हैं, बहुत बड़े पोर्शन में ना रहें, क्योंकि आपका पोर्टफोलियो जितना डाइवर्सिफाई होगा उतना ज़्यादा बेटर रिटर्न ही आप यहाँ पे कमा पाएंगे। सो आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो अगर पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल को अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं कराए तो डेफिनेटली शेयर करें, ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें और इतना सारा जो चीज़ें हैं क्रिप्टो मार्केट के बारे में वो भी प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक कर लें, ताकि आप पर आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.